आप देख रहे हैं MPCG Express News अगर आप हमारी खवरें यूटूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो लाइक करें पंच कल्याणक के अजब नजारे चार माह में करीब अठारा सो किलोमीटर का सफर कर कुंडलपूर पहुंचे संत पाय सागर जी महराज कुंडलपूर में पंच कल्याणक महामा उत्सव की भव्विता और विस्ताल आयो जिनके बीच कई रोचक नजारे भी दीखने मिल रहे ह पंच कल्याणक में शामिल होने के लिए आज्याणक के सिस्स्रि पाय सागर जी महराज करीब अठार सो किलोमीटर लगातार चलकर कुंडलपूर पहुँचे मुनी स्री के साथ चल रहे अनुयाईयों ने बताया कि संत पाई सागर जी महराज पिछले चार माह से पैदल चलते हुए करनाटा कांधर प्रदेश तेलंगाना महरास ठोते हुए लगभग अठारा सो किलोमीटर का सफरताय करके आज कुंडलपुर पहुंच रहे हैं मुनी जी के पैरों में छाले होने के बाब जूद बिहार नहीं रोका और लगवग तीन से चार माह हो गए इस अवधी में सिर्फ पंदरा दिन के लिए मुनी जी ने हैदराबाद रहे बाकी लगवग तार चलते रहे महराज जी कहां से आगमन हुआ है आपका कब से चल रहे हैं आप नवंबर से लगातार यात्र कर रहे हैं कब कुंडलपूर कप कुंडलपूर कप पहुंचेंगे आप आपके पेरों में च्छालिप आ चुके हैं कुछ बताएंगे क्या कब से लगाता है करनात तक आंद्र प्रदेश तेलांगना महराष्ट्र से होते हुए कुंडलपूर की और चल रहा है महराष्ट्री प्रतिजिन 40-50 किलो मीटर की दूरी तै करते हुए कुंडलपूर महुचसव में सम्मेलित होने के लिए विहार कर रहे हैं अभी तक बिंदोरा करनाटक आंद्र प्रदेश तेलांगना महराष्ट्र होते हुए महराष्ट्री म अंगल विहार 1600 किल्मी हो चुका है जिसके बाद कल उनकी यात्रा कल पूर्ण होगी मतलब आज तो हो चुकी है और मुनिश्री छोटे बाबा के दरबार बड़े बाबा के यहां पहुच चुके हैं कितना सफर तय किया है आप लोगोंने मुनिश्री के साथ कुंडलपुर पहुचने में हमने हमने मैं लगबग 20 किल्मीटर से चलती आ रही हूं और बाकी बहुत लोग चलते आ रहे हैं और बाकी बहुत ही लंबा बिहार था इनका सबसे जादा लंबा बिहार था और अब आज यहां पहुच चुके हैं तो बस बहुत खुशी की बात है